Situated learning या स्थापित अधिगम कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। एजुकेशन Psychology में हालांकि इसको एक नए कॉन्सेप्ट के रूप में शामिल किया गया, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट का जब शुरुआत हुआ तो वो इस रूप में नहीं हुआ था कि इसे इंस्ट्रक्शनल प्रोग्राम के लिए यूज किया जाए, लेकिन आज की डेट में situated learning को एक इंस्ट्रक्शनल प्रोग्राम के रूप में यूज किया जाता है, इंस्ट्रक्शनल अप्रोच के रूप में या अनुदेशात्मक दृष्टिकोण के रूप में यूज किया जाता है, जिसके द्वारा क्लासरूम में बच्चा जो तैयार करता है उससे ज्यादा भी learning होती है। यही थॉट था Lave और Wenger का। Lave और Wenger ने इस बात पे जोर दिया कि जो क्लासरूम में हम सीखते हैं वो एक स्तर होता है, लेकिन जब हम उस ज्ञान को लेकर के बाहर जाते हैं तो उससे संबंधित जो हमारी जो learning होती है, जो सिचुएटेड है पहले से ही एनवायरनमेंट में, वो उससे भी ज्यादा होती है उस learning से जो क्लासरूम में हुई। तो बेसिकली जो क्लासरूम की जो learning है वो लिमिटेड होती है और बाहर एनवायरनमेंट की learning अनलिमिटेड होती है। तो यही जो सोशल एनवायरनमेंट और क्लासरूम एनवायरनमेंट के बीच का जो डिफरेंस था, इसको Lave और Wenger ने स्टडी किया। इसके लिए उन्होंने आधार स्वरूप जिस थॉट को अपनाया वो था जॉन डुई और वाइगॉट्स्की और दूसरे थिंकर्स के थॉट, जो कि ये मानते थे कि समाज में जाकर के हम सीखते हैं और बेहतर होते हैं और अपने आप को बेहतर करते हैं। तो बेसिकली situated learning को कुछ इस रूप में देखा गया कि active participation in learning experience. तो क्लासरूम में आपने जो सिखाया उसमें क्लासरूम एक्टिविटी चाहे कितने भी एक्टिव हो, लेकिन बाहर जब आप जाएंगे तो उसका जो अध्ययन होता है, उसकी जो समझ होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होगी। जैसे कि आपको कोई क्लासरूम में बैठ करके साइकिल चलाना नहीं सिखा सकता, क्योंकि आपको जाकर के उसको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। तो ऐसी learning जो कि एक्सपीरियंस से होकर के आए, जिसमें कि बालक एक्टिवली पार्टिसिपेट करे, ऐसी वो सभी चीजें जो कि हम क्लासरूम में सीखते तो हैं, लेकिन वो जो कॉपी पेन पे सीखना है या जो किताबों के अंदर सीखना है, और जब हम बाहर जाते हैं उस ज्ञान को लेकर के और उसको बाहर के एनवायरनमेंट में वास्तविक रूप से सीखते हैं, तो इन दोनों के बीच का जो अंतर है उसी को situated learning कहा जाता है। तो अगर हम situated learning को एक डेफिनेशन के रूप में देखें तो हम ये कह सकते हैं कि situated learning suggests that learning takes place through the relationship between people and connecting prior knowledge with authentic, informal and often unintended contextual knowledge. Contextual learning का वो थॉट जो वाइगॉट्स्की ने दिया था कि हम जब समाज में जाते हैं तो उस कल्चर में, उस सोसाइटी में हमारा एक context निर्मित होता है, यानी context मतलब संदर्भ। इस संदर्भ में किसी चीज को समझना, जैसे कि हमने बात की साइकिल चलाने की, तो साइकिल चलाना आपने एक किताब में सीख सकते हैं, एक किताब के पढ़ करके पता कर सकते हैं, या स्विमिंग के कॉन्सेप्ट को आप किताब में पता कर सकते हैं, लेकिन जब आप रियल पानी में उतरेंगे या फिर साइकिल चलाएंगे तब का जो एक्सपीरियंस होगा और जो क्लासरूम का एक्सपीरियंस है, दोनों में डिफरेंस है। तो ये जो एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है आपके संदर्भ में, वो कहीं ज्यादा होता है आपके क्लासरूम के अंडरस्टैंडिंग से। तो क्लासरूम में जो आपने नॉलेज ली है उसको लेकर के जैसे ही आप एनवायरनमेंट में जाते हैं, बाहर समाज में जाते हैं, तो सामाजिक संदर्भ में उसको जब आप सीखते हैं, इसको situated learning कहते हैं। और situated learning हमेशा क्लासरूम learning से बहुत ज्यादा और बहुत मैग्नीफाइड बड़ी होती है। तो स्थापित अधिगम यह सुझाव देता है कि सीखने को लोगों के बीच के रिश्तों के माध्यम से और पूर्व ज्ञान को प्रमाणिक, अनौपचारिक और अक्सर अनअपेक्षित प्रासंगिक शिक्षण के साथ जोड़ना। अनअपेक्षित का मतलब है अनइंटेंडेड, मींस जो क्लासरूम में होने वाला है वो कहीं ना कहीं आपको पता होता है कि क्लासरूम में आज ये पढ़ाया जाएगा, लेकिन जब आप समाज में जाते हैं और जब आप रियल लाइफ में होते हैं तो उस रियल सिचुएशन में आपको नहीं पता होता कि आगे क्या होने वाला है। इसके अंदर जो learning आती है अपने आप से, वो होती है situated learning. तो situated learning क्या होती है? जो अपने आप आती है, अनइंटेंडेड होती है, अनएक्सपेक्टेड होती है। इसके लिए Lave और Wenger ने अपनी बात पे जोर डालते हुए कहा कि situated learning is not an educational form, much less a pedagogical strategy. उन्होंने स्कूल्स की तरफ इशारा करते हुए कहा था कि जो स्कूल में जो एजुकेशनल प्रोसेस चलता है वो एजुकेशनल फॉर्म नहीं है situated learning, बल्कि ये कुछ और है। और अगर आप अगर इसे पेडागॉजिकल स्ट्रैटेजी के रूप में मानते हैं तो वो भी नहीं है, क्योंकि बालक जब रियल एनवायरनमेंट में जाता है जो कि अनप्लान्ड है, अनइंटेंडेड और इनफॉर्मल वे में वहां पे जो सीखता है वो होगी situated learning. यहां पे एग्जाम्पल के रूप में आप याद रखिए, हमेशा situated learning को कनेक्ट किया जाता है तीन या चार चीजों से। मैं उनकी बात कर दूं, जैसे field trip where students actively participate. तो जो फील्ड ट्रिप होता है उसमें जब बच्चा जाता है तो वो वहां पे एक्टिव पार्टिसिपेशन करता है, वो उस एनवायरनमेंट को अपनी इंद्रियों से वास्तविक रूप से अनुभव करता है, जो अनुभव क्लासरूम में प्रोवाइड नहीं करवाया जा सकता। दूसरी तरफ कोऑपरेटिव learning के रूप में देखा जा सकता है कि जब हम कोऑपरेटिव एजुकेशन की बात करते हैं, सहयोगात्मक शिक्षण की बात करते हैं या इंटर्नशिप एक्सपीरियंस की बात करते हैं, एक डॉक्टर, एक मैनेजमेंट का व्यक्ति ये जो सीखते हैं और जब उस सीखे हुए ज्ञान को लेकर के रियल रियल क्षेत्र में जाते हैं, रियल फील्ड में जाते हैं और वहां पे जब लोगों के साथ मिल करके उसको लागू करने की कोशिश करते हैं, दोनों के बीच का अंतर डिफरेंट होता है, दोनों के बीच की समझ डिफरेंट होती है। और ये जो मैग्नीफाइंग अंडरस्टैंडिंग आती है कोऑपरेटिव एजुकेशन में या इंटर्नशिप एक्सपीरियंस में, ये एक्चुअल वर्क एनवायरनमेंट की जो समझ है, यही है situated learning, जो कि क्लासरूम से कहीं ज्यादा बेहतर और कहीं ज्यादा अलग है। इसके एग्जाम्पल्स के लिए अगर हम और कुछ देखने की कोशिश करें तो आप याद करके देखिए, जो लैब में जो एक्सपीरियंस किए जाते हैं, तो जो क्लासरूम का एक्सपीरियंस है लैब के एक्सपीरियंस से बिल्कुल डिफरेंट होता है। जरूरी नहीं कि सारी चीजें बिल्कुल वैसी ही जाएं जैसी आपने क्लासरूम में सीखी थी, और इसीलिए छोटे-मोटे इंसिडेंट लैबोरेटरीज में हो जाते हैं। वो जो इंसिडेंट आपको सिखा करके जा रहे हैं वो है situated learning. सिमिलरली अगर आप म्यूजिक को सीखें, उसको प्ले कर रहे हैं, तो आप उससे एक समझ को डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, स्पोर्ट्स से एक समझ को डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप क्रिकेट खेलना सीखें अगर कोहली के तरीके से, तो जरूर बहुत सारी किताबें हैं जो कि आपको ये बता सकती हैं कि हमें, अ, एंगल ये रखना चाहिए खेलते समय या इस तरीके से करना चाहिए। लेकिन जब हम रियल फील्ड में जाते हैं तो उसकी समझ जो हमने क्लासरूम में सीखा था, जो हमने किताबों की मदद से सीखा था, जो हमने अपने मेंटोर से सीखा था, उससे डिफरेंट है, क्योंकि वो अनप्रिडिक्टेबल है, अनइंटेंडेड है, इनफॉर्मल है और कॉन्टेक्चुअल learning है। इसी को कहते हैं situated learning. कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you so much.